नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 10 सितंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की टॉप 10 ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो आज की पहली ताज़ा खबर Breaking News है कि मौसम हिमाचल के निरमंड में भूस्खलन से कई मकानों में दरारों दरारें, बद्दी में भारी बारिश, चार जिलों में बाढ़ का अलर्ट। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले के निरमंड के चायल क्षेत्र में बुधवार रात को भूस्खलन होने से कई घरों में दरारें आई हैं। सोलन के बद्दी व बरोटीवाला क्षेत्र में मूसलाधार बारिश से सड़कों पर पानी जमा हो गया। ऊना जिले में गुरुवार सुबह हुई बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। अगली न्यूज़ आपकी, कोरोना हिमाचल में छः संक्रमितों की मौत, 145 नए पॉजिटिव मरीज, जाने सक्रिय केस। तो प्रदेश में कोरोना मृतकों का आंकड़ा जो है 3612 पहुंच गया है। अब तक जो है कोरोना के दो लाख पंद्रह हज़ार दो सौ पैंतीस मामले आ चुके हैं। इनमें से दो दो लाख नौ हज़ार आठ सौ सतासी ठीक हो चुके हैं। कोरोना के जो है सक्रिय मामले जो है सतारह सौ उन्नीस हो गए हैं और बीते 24 घंटों में एक सौ उनतालीस मरीज जो है ठीक हुए हैं। अगली न्यूज़ आपकी, हिमाचल चंबा जिले में भूकंप के झटके रिएक्टर पैमाने पर तीन दशमलव छः रही तीव्रता। तो भूकंप के झटका कांगड़ा जिले के कई भागों के अलावा चंबा में भी महसूस हुआ। भूकंप आते ही कई लोग अपने घरों से बाहर निकल गए। हालांकि भूकंप से किसी तरह के जान माल के नुकसान की सूचना नहीं है। बता दें इससे पहले भी चंबा जिले में कई बार भूकंप आता रहा है। अगली न्यूज़ आपकी, गोविंद ठाकुर बोले शिक्षा क्षेत्र के ढांचे की मजबूती पर खर्चे जाएंगे 650 करोड़। तो शिक्षा मंत्री गुरुवार को हिमाचल समग्र शिक्षा राज्य परियोजना की ओर से डाइट मंडी के तत्वाधान में राष्ट्रीय शिक्षा नीति संवाद एवं हितधारकों से परामर्श को लेकर आयोजित आयोजित जिला स्तरीय कार्यशाला में बतौर मुख्य अतिथि बोल रहे थे। अगली न्यूज़ आपकी, नई दिल्ली में जेपी नड्डा से सीएम जयराम ने की सरकार और संगठन पर मंत्रणा। तो सीएम जयराम ठाकुर ने नड्डा से राज्य में मंत्रियों की परफॉर्मेंस पर भी चर्चा की। इसके अलावा प्रदेश भाजपा के संगठनात्मक कार्यों से अवगत करवाया। उन्होंने हिमाचल प्रदेश में आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव के बारे में बातचीत की। इन्हें दिवाली के बाद करवाए जाने की संभावनाओं के बारे में विचार विमर्श किया।
अगली न्यूज़ आपकी कि लाहौल में प्रवेश पर पर्यटकों से टैक्स वसूली शुरू, प्रशासन ने स्थापित किए बैरियर। तो लाहौल के प्रवेश द्वार पर स्थित अटल टनल के नॉर्थ पोर्टल के समीप विशेष क्षेत्र विकास प्राधिकरण के तहत बैरियर स्थापित किया गया है। इसके तहत एकत्र की जाने वाली राशि स्थानीय क्षेत्र में विकास और सुविधाओं पर खर्च की जाएगी। अगली न्यूज़ आपकी कि पीएम के जन्मदिन पर हिमाचल भाजपा युवा मोर्चा लगाएगा मोदी मेला। तो सांसद सुरेश कश्यप ने कहा कि भाज भाजयुमो सतारह सितंबर को जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर मोदी मेले का आयोजन करेगा। अगली न्यूज़ आपकी, विधानसभा अध्यक्ष और मुख्यमंत्री ने राष्ट्रपति को हिमाचल विधानसभा के विशेष सत्र में आने का दिया न्योता। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने राज्य में राज्य की स्थापना के 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में आयोजित होने वाले विधानसभा के विशेष सत्र को संबोधित करने के लिए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को हिमाचल प्रदेश आने का औपचारिक निमंत्रण दिया। अगली न्यूज़ आपकी, कर्मचारी चयन आयोग जेओए की टंकण परीक्षा फिर स्थगित। तो कर्मचारी चयन आयोग ने junior office assistant post code आठ सौ सतारह की टंकण परीक्षा एक बार फिर स्थगित कर दी है। हाईकोर्ट में स्टे केस के चलते यह परीक्षा पहली भी तीसरी बार स्थगित की जा चुकी है। अगली न्यूज़ आपकी कि शूलिनी यूनिवर्सिटी टॉप सौ में देश भर के चुनिंदा विश्वविद्यालय की सूची में एंट्री। तो शूलिनी यूनिवर्सिटी ने जो है शीर्ष सौ विश्वविद्यालय की लीग में प्रवेश कर लिया है। शूलिनी यूनिवर्सिटी के चांसलर प्रोफेसर पी के खोसला ने कहा कि इस तरह की प्रतिष्ठित रैंकिंग हासिल करना यूनिवर्सिटी के लिए बहुत गर्व की बात है। अगली न्यूज़ आपकी कि आज भी हम जी रहे गुलामी का जीवन, शांता कुमार बोले बोले हिमाचली भाषा पर भी हो विचार। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर शांता कुमार ने हिंदी भाषा को प्राथमिकता देने पर बल दिया। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री व भाजपा के वरिष्ठ राष्ट्रीय नेता शांता कुमार ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर आयोजित कार्यक्रम के दौरान कहा कि उन्हें नेता की बरादरी से होने पर बहुत अधिक पीड़ा होती है और ये देश का दुर्भाग्य है। उन्होंने कहा कि बोर्ड में राष्ट्रीय नीति पर मंथन करने के लिए वह पूर्व मुख्यमंत्री या नेता के रूप में नहीं, अपितु एक अध्यापक के रूप में ही आए हैं। अगली न्यूज़ आपकी, क्लस्टर विश्वविद्यालय मंडी को देंगे अच्छा कैंपस, कॉलेज के स्थायी परिसर के लिए देखी जा रही 200 बीघा जमीन। अगली न्यूज़ आपकी कि आईजीएमसी में लंगर विवाद पर बिठाई जांच, जिला न्यायिक अधिकारी को सौंपा जिम्मा, पंद्रह दिन में देनी होगी रिपोर्ट। तो प्रदेश के सबसे बड़े अस्पताल आईजीएमसी में उपजे लंगर विवाद पर सरकार ने जांच बिठा दी है। गुरुवार को राज्य सरकार के गृह विभाग की ओर से इसकी अधिसूचना जो है जारी की गई। अगली न्यूज़ आपकी कि लाल चावल की पिच करेगी कमाल, गर्भवती महिलाओं बच्चों के लिए बहुत उपयोगी और स्वादिष्ट होता है रेड राइस।
अगली न्यूज़ आपकी कि चीख पुकार से गूंज उठा गाँव, नम आँखों से ग्रामीणों ने जो है दी गाँव की बेटी को अंतिम विदाई। तो दो साल पहले जिस घर से माँ बाप ने अपनी इकलौती बेटी ज्योति को दुल्हन बनाकर डोली में बिठाकर जो है खुशी खुशी विदा किया था, उसी घर के आँगन में बेटी की अर्थी उठी। ज्योति की अर्थी को दुल्हन की तरह सजाया गया था। टुकड़ों में बटा ज्योति के कंकाल को देखकर माता सावित्री देवी बिलखते हुए बेहोश हो गई। अगली न्यूज़ आपकी कि ऊना के गगरेट में चिट्टे के साथ हमीरपुर का युवक गिरफ्तार। अगली न्यूज़ आपकी कि फर्जी डिग्री जाँच से संतुष्ट नहीं हूँ, जेलों में बंद होने वाले लोग घूम रहे हैं बाहर, शांता कुमार। अगली न्यूज़ आपकी कि शर्मनाक टांडा मेडिकल कॉलेज में चालक ने महिला तीमारदार तीमारदार से साफ करवाई 108 एंबुलेंस। कांगड़ा से न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपकी कि टेलर की करतूत लड़की का कपड़े बदलते हुए वीडियो बनाकर किया वायरल। तो बीबीएन से न्यूज़ है कि बीबीएन क्षेत्र में एक टेलर ने दुकान पर आई लड़की का कपड़े कपड़े बदलते हुए वीडियो बनाकर उसे व्हाट्सएप पर वायरल कर दिया। वीडियो वायरल होने के बाद लड़की की मां ने टेलर की इस घिनौनी करतूत की शिकायत पुलिस थाना नालागढ़ में दी। तो दोस्तों, ये थी आज 10 सितंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।